नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE में। मित्रों, हाथ जोड़कर बोल देना ये तीन शब्द। सामने वाला व्यक्ति जो कोई भी है जिससे भी आप प्रेम करते हैं, वो आपसे दूर जा रहा हो, आपसे नाराज हो, बात नहीं करता, आपके संबंधों में कोई भी परेशानी चल रही है, आपके संबंधों के बीच कोई भी मनमुटाव चल रहा है, आपका प्यार आपसे दूर जा रहा है, नाराज है, इस सरल से उपाय को जो आज हम आपको बताएंगे, बहुत सरल उपाय है, बहुत आसानी से आप इसे कर सकते हैं। किसी वस्तु की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। आप घर में बैठे-बैठे ही इस उपाय को कर सकते हैं। ना आपने कहीं बाहर निकलना है, ना कुछ और करना है। बस एकांत में ये उपाय कर लेना है और जिस व्यक्ति के लिए आप इसे कर देंगे, चाहे वो स्त्री है या पुरुष, pati_patni, premi_premika, कोई मित्र, किसी के लिए भी इसे कर सकते हैं। वो लौट आएगा आपके करीब। उसके दिल में आपके लिए इतना प्यार भर जाएगा कि वो आपके अलावा किसी और के बारे में सोचेगा ही नहीं। उपाय को पूरे विश्वास, पूरे यकीन से करें और जो भी इसकी क्रिया बताई जा रही है उसे आप बिल्कुल विधिवत पूर्ण कर लें। आप देखेंगे कि आपका प्यार आपके सामने होगा। जो बात नहीं करता बात करेगा, जो नाराज है खुद आपको आकर मनाएगा। उपाय को शुरू करने से पहले अपने हाथ मुंह पैर धोएं। उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। स्नान कर लें, हाथ मुंह पैर धोएं, एक स्थान पर बैठें स्वच्छता की हालत में, कोई भी आसन कपड़ा बिछा लें। बस साफ सुथरा होना चाहिए, धुला हुआ होना चाहिए। थोड़ा सा आप कटोरी में या ग्लास में पानी ले लेना है, बहुत अधिक नहीं, थोड़ा सा पानी डालें, भरना चाहे भर लें, आधा कटोरी आधा गिलास जैसी भी आपकी इच्छा करें पानी डालें। आपने क्या करना है, बैठे आप, सबसे पहले आप दोनों हाथ जोड़ेंगे, नमस्ते की अवस्था में आएंगे, पालती मारकर चौकड़ी मारकर आपने बैठना है और बोलें उस व्यक्ति का जिससे आप प्रेम करते हैं उसका पांच बार नाम लें। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने उल्टे हाथ की हथेली में जो भी ग्लास या कटोरी आपने लिया है उसमें अपने सीधे हाथ को हल्का सा डुबोएं, उंगलियों को गीला करें और कुछ बूंदें उल्टे हाथ पर हथेली पर गिराएं और उसके बाद उस पानी को ज़मीन पर गिरा दें। उल्टे हाथ पर गिराकर ज़मीन पर गिरा दें, जो भी दो चार बूंद आपके हाथ में है। जब आप उसे गिराएंगे उस समय उस व्यक्ति का फिर नाम लेंगे तीन बार।
अब आपने क्या करना है, जो पानी है उसे दोबारा से इसी प्रकार से लेना है और फिर पानी गिराना है तीन बार उस व्यक्ति का नाम लेते हुए। बिल्कुल यही क्रिया आपने तीन बार कर ली। उसके बाद आप अपने दोनों हाथ जोड़ेंगे, पानी को एक तरफा रखे रहने दें। आपने दोनों हाथ फिर से जोड़ने हैं और उसके बाद उस व्यक्ति को जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं उसे स्मरण करते हुए, उसे सोचते हुए, विचारते हुए, जब आप ठीक प्रकार से उसे पाँच सेकंड, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड सोचें, अपने अंतर्मन में से लेकर आए, उसकी तस्वीर आपको अंदर से दिखाई देने लग जाए, आपका वो प्यार आपको नजर आने लग जाए, उसका चेहरा, तब आप बोलें ये तीन शब्द, क्राय अमुक वश, क्राय अमुक वश। ये आपने ग्यारह बार बोलना है। बड़े ध्यानपूर्वक बोलें, ग्यारह बार बोलें और बोलने से पहले उस व्यक्ति को शुरू में स्मरण कर लें। ग्यारह बार mantr बोलेंगे, अमुक के स्थान पर बोलेंगे उस व्यक्ति का नाम। जो नाम लेंगे वो आप प्रमुख नाम, पहला नाम ही लेंगे, जब आप पहले बोल रहे हैं तब भी, जब आप अभी बोल रहे हैं तब भी। अब आपने कुछ विशेष नहीं करना, दोनों हाथों को खोल दें, नमस्ते की अवस्था से हट जाएं, जो पानी है आपके पास उसे उस स्थान से उठाएं और आप चाहे तो घर के आंगन में चले जाएं या आप कोई गमला आपके घर में हो उस पर, लेकिन कांटेदार गमला ना हो, और उसकी मिट्टी पर या घर से बाहर आंगन में कहीं भी जहां आपका दिल करे, अपने अपने उल्टे हाथ की हथेली पर छुलाते हुए वो पानी जो कटोरी में रखा है या ग्लास में रखा है उसे धीरे धीरे गिराना है और पांच बार गिराते गिराते ही उस व्यक्ति का नाम लेना है। गिराने का अर्थ धीरे धीरे धार बनाए और गिराते जाएं और पांच बार उस व्यक्ति का नाम लें। उसके बाद आपने वापस घर के भीतर आ जाना है। ये बड़ा ही सरल उपाय है मित्रों, इसमें आपने विशेष कुछ भी नहीं करना और आपका प्यार मात्र एक से दो दिन में आपसे खुद सारे अपने संबंध, अपने रिश्ते ठीक करेगा। अब दे आज्ञा मित्रों, फिर मुलाकात होगी ऐसे ही बहुत ही खूबसूरत से उपाय के साथ अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।